नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। मैं आपका दोस्त dineshnimbawat। एक बहुत ही महत्वपूर्ण सूचना जो अभी लेटेस्ट कुछ ही देर पहले की सूचना है। दिव्यांग का जो आरक्षण है सरकारी जॉब में चार परसेंट, चार प्रतिशत जो है उसको ख़त्म कर दिया गया है। क्या है पूरी जानकारी देखते हैं। चलिए जुड़े रहिए हमारे साथ। अच्छा लगे तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। चलिए देखते हैं ये क्या है। सरकारी जॉब में चार परसेंट आरक्षण खत्म, ये हेडिंग है। केंद्र सरकार ने आईपीएस, रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स और तमाम अर्धसैनिक बलों में दिव्यांगजनों को मिलने वाली चार फीसदी कोटे जो है ख़त्म कर दिया गया है। ये फैसला दिल्ली समेत कई अन्य केंद्र शासित राज्यों की पुलिस को लेकर भी लिया गया है। इसके साथ ही अब SSB, BSF, ITBP, Assam rifles, CRPF, CISF में दिव्यांगजनों को कोटा नहीं मिल सकेगा। समानता के अवसर और समाज के पिछड़े वर्गों को आरक्षण देने की बात करने वाली बीजेपी के नेतृत्व वाली सरकार का ये फैसला चौंकाने वाला है। दिव्यांगजन सशक्तिकरण विभाग की ओर से जारी किए गए नोटिफिकेशन में आरक्षण के प्रावधान को खत्म किए जाने की जानकारी दी गई है। नोटिफिकेशन में कहा गया है, नोटिफिकेशन में कहा गया है कि सेक्शन 34 के सब सेक्शन एक यानी वन सब सेक्शन में के तहत दिव्यांगजनों को मिलने वाले आरक्षण के दायरे से कुछ सेवाओं को बाहर कर दिया गया है। उनके काम की प्रकृति देखते हुए फैसला लिया गया है। जिन सेवाओं से जनों के आरक्षण को खत्म किया गया है उनमें Indian police services, Delhi, Andaman एवं निकोबार द्वीप समूह, लक्षद्वीप, दमन दीव और दादर एवं नागर हवेली पुलिस शामिल है। ठीक है, इसके अलावा BSF, SSB, CRPF, CISF, ITBP जैसे अर्धसैनिक बल भी शामिल है। इसके अलावा रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स को भी लेकर ये फैसला लागू होगा। तो ये थी जानकारी चार परसेंट आरक्षण दिव्यांग को लेकर। जानकारी कैसे लगी ज़रूर बताएं कमेंट बॉक्स में। चैनल को सब्सक्राइब आप कीजिएगा। नमस्कार।